हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टू मैं चैनल फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम 40 इंचेस्ट साइज का हल्टर नेक ब्लाउज का कटिंग करने वाले हैं तो दीखे यह जो ब्लाउज है यह फोल्टक्स ब्लाउज कटिंग करेंगे आज तो आप अगर चाहे तो इसे प्रि की कटिंग करेंगे तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक सीधी लाइन खीश दूँगी इस प्रकार से अगर में चैनल पर पहले बारा है और अभी तक चैनल को सब्स्राइब नहीं किए तो पर चैनल को सब्स्राइब करके बिल आइकन को प्रेस कर लीजिए गा और वीडियो को सबस्राइब सब्साओं प्रकेंग कि अब यहाँ पर एक सीधी लाइन खीस देंगे इस प्रकार्विष देंगे अब यहाँ पर हम शोलडर अद्श, करेंगे बोड़न में उसका आप कर लेना है हाप करने के बाद यहां पर हाप इंच लेंगे एश्टरा मार्जिंग के लिए अब इसी प्रकार से हमें सेम मार्किंग निची की तरह भी कर लेना है तो देखिए जितना हमने यहां पर मार्किंग किया उतना ही हमें यहां भी कर लेना है तो इस प्रकार से हमने एक लाइन खीज देंगे तो इसको देखे इस परकार से सिधा कर लेंगे अब देखे बाड़ी मेजरमेंट के अनुसार चेष्ट का जो साइज हो 38 इंच है उसमें दो इंच का लूजिंग एड़ करेंगे तो वह हो जाएगा अब आर्मोल की जो लाइने उसका हाफ कर लेंगे और इस प्रकार से कॉर्णर से मैं यहां पर लगबग सवा एक इंच पर मार्किंग करूंगी अब यहां से हम आर्मोल का शेप देंगे इस प्रकार से तो देखे आर्मोल का मने इस प्रकार से शेप दे दिया अब इसके बाद देखे यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे इस परकार से गले का तो गले की मार्किंग हम करेंगे पाउने तीन इंच पर तो इस परकार से देखे मैं पाउने तीन इंच पर मार्किंग किया अब शोल्डर डाउन करेंगे यहाँ पर हम आदा से पाउन इंच तक तो देखे मैं इस इसको यहां पर लगबग पाउन इंच डाउन कर दूंगे इस परकार से अब इसके बाद देखें यहां पर हम आर्मोल को ना पेंगे कि हमारा जो आर्मोल हो यहां पर बराबर आरा है कि नहीं ठीक है तो यहां पर हमारा जो आर्मोल है वह आट इंच है तो इस परकार से मार्किंग कर लिया अब इन निश्यानों को इस तरह से मिला दिंगे अब इसके बाद देखे यहाँ पर हम टक्स के मार्किंग करेंगे तो इस प्रकार से देखे साढ़े चार इंच पर मार्किंग करेंगे अब इस निशान के दोनों तरफ हमें आदा आदा इंच लेना है इस प्रकार से मैंने आदा आदा इंच पर मार्किंग किया अब इसके बाद देखे साइड से हम आदा इंच लेंगे उपर की तरफ और इसको इस तरह से तीरचा मिला देंगे तो देखिए इस प्रकार से हमें बैक पार्ट में कमर की तरफ इस तरह से तीरचा कट कर लेना होता है अब इसके बाद देखिए यह जो हमारा जो बैक पार्ट है इसका हमने यहां पर ड्राप्टिंग कर लिया अब इ पप्रोंग कि दूरसे में करें हैं तो आप धीन को अब ऐसे रहने दिएंगे सामने कंप पला कटिंगिक पिए प्रकार से कप्ड़ को थोड़ा सा ज्यादा चोड़ा फूल्ड करना हूं। इस प्रकार से मिलीक स्वोल किया भी तरह बस्प्र सट हैं, veterinary साइट से हम हुकाय पट्टी के लिए हाप इंच का मार्जिंग लेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर मैंने आदा इंच का मार्जिंग लिया तो इस परकार से अब देख सकते बराबर आदा इंच है अब इसके बाद देखें यहाँ पर हमें उपर की तरफ सवा तीन इंच पर मार लगइंग किया और इसके यहां पर एक सीधी लाइन कीज देंगाई अब देखिए यह पर हब प्रॉत के कटिंग करेंगे उसके पदे के जाद करेंगे तो इस पर से इसको डार्क कर लेती हूं वह ज squirrel देंगे और इस को इस तरह से मिला देंगे यहां पर हमारा चेश्ट का जो मार्किंग है वो भी दीख रहा है तो यहां पर देखे मैंने दोनों मार्किंग लगा दिये और आर्मॉल भी यहां पर ड्रॉ कर लिया अब देखे बैक पार्ट का जो आर्मॉल है उसको मैंने इसलिए ड्रॉ किया क्योंकि जो बि अब यहां से हम फ्रंट अर्मूल का शेप देंगे तो देखे बैक अर्मूल जो है उसके आदा इंच दूरी से हमें इस प्रकार से फ्रंट अर्मूल का शेप दे देना है यहां पर इस प्रकार से हमने आर्मूल का शेप दी दिया अब इसके बाद देखे गले का मार्किंग कर इंच पर मार्कन क्या अभ लम्हें यहां पर रखेंगे 27 इंच तो तो दिखिए इस प्रकार से त्जह valoresा है और नीचे की तरप मार्केग करेंगे पाउनितीर इंच पर और धीक इस प्रकार से एक बॉक्स रेडी कर लेना है इस प्रकार से तो देखे पाउने तीन इंच पर यहाँ पर भी हम मार्किंग करेंगे और इस प्रकार से इसको मिला देंगे तो दिखिए इस प्रकार से हमने या पर एक बॉक्स रेडी कर लिया अब देखिए इसके बाद देखिए ये वाली जो लाइने इसके उपर हमें 7 इंच पर मार्किंग करना है और उपर वाली जो लाइने उसके उपर में 1 इंच पर मार्किंग करना है अब इन दोनों निशान उनको हम इस तरह से मिला देंगे अब इसके बाद ही कि हम गले को ड्रॉ कर लेंगे तो सबसे पहले देखे आपको इस प्रकार से डॉट डॉट करके गले का शेप देना है अगर आपको परफेक्ट तरीकिछे शेप देना नहीं आता है तो इसी प्रकार से आपको डॉट डॉट करके शेप देना है सबसे पहले अब इसको हम यहाँ पर डार्क कर लेंगे इस प्रकार से देखे मैंने इसको डार्क कर लिया तो यह हमारा इस प्रकार से मटका गले का शेप हो गया यहाँ पर मैंने मटका गली का शेप बनाएँ आप चाहें तो किसी और शेप का भी गला बना सकते हैं अब देखें यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे बस्ट पॉइंट का तो अब सेम मार्किंग हम इस तरह भी कर लेते हैं अब यहाँ पर हम एक सीधी लाइन खीज देंगे तो देखिए तिनों निशानों को मिलाती हुए एक हम लाइन खीज देंगे यहाँ पर इस प्रकार से अब देखिए यहाँ पर हमारा जो बॉड़ी से मेजर्मिंट आया था तो यहाँ पर हम लगबग यहाँ पर चार इंच पर मार्किंग करेंगे तो इस प्रकार से देखिए हम इने चार इंच पर मार्किंग किया अब देखिए हमने जो चार इंच पर मार्किंग किया उसके अंदर की तरफ हमें यहाँ पर आदा इंच ले लेना है तो इस प्रकार तो इसको देखिए इस प्रकार से हलका सा जो हम प्रिंसेस का ब्लाउज में देते हैं उस प्रकार से हलका से शेप दे देना है क्योंकि देखिए सीधा सीधा रखेंगे तो आपकी जो ब्लाउज में नोग बन जाएगा टक्स में तो इस प्रकार से आपको हलका से शेप दे दे अब देखें मार्जिंग छोड़के हमें इस तरह से टेप को रखना है और यहाँ पर देखना है कि यहाँ पर पावनी 4 इंच आ रहा है अब पावनी 4 इंच को हम दूसरे तरप रखेंगे और इस तरह से हम कमर का मार्किंग करेंगे साड़े 8 इंच पर और देख से पावने 2 इंच या 2 इंच भी आप यहाँ पर मार्जिंग ले सकते हैं एक्ष्ट्रा मार्जिंग रखेंगे तो सिलाई करने वक्त आप इसको बाद में कट भी कर सकते हैं अगर कम पढ़ गया तो ठीक नहीं होगा अब देखें इसी प्रकार से में उपर की तरफ भी एक इंच ले लेना है एक्ष्ट्रा और इसको हम इस तरह से मिला देंगे तो नीचे की तरफ मैंने इसको मिला दिया अब देखें बाद में आप इसको कट कर सकते हैं अगर एक्ष्ट्रा हो भी गया तो लेकिन कम नहीं पढ़ना चाहिए ठीक इस बात किया है अब यहां पर एक सिधी लाइन खिश देंगे और देखें बेस्ट पॉइंट से बिल्कुल दो इंच की दूरी पर एक मार्किंग कर लेना है इस प्रकार से और इसके दोनों तरफ हम इस तरह से दो पाइंट का मार्जिंग लेना है सिलाई का तो आप देख सकते हैं म इस निशान को मिलाती हुए एक सिधी लाइन खिश देंगे अब देखें इसके दोनों तरफ हमें आधा-ादा इंच का मार्जिंग लेना है इस प्रकार से तो आधा-ादा इंच पर हमने मार्किंग किया तो यह हमारा एक इंच हो जाएगा अब देखें से हमें यहां पर दो स्रे भी होना चाहिए तो दीखिए यहाँ पर यह लगबक साड़े तीन इंसे हे तो उतना है हमारे ॹण, दुट सरे ओले मारकिंग करेंगे और यहां से देखिए थोड़ा सा यहाँ पर रहापर रहापका शेप कर लेंगे देवी तो यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल दो पाइट नीचे की तरफ उतारूंगी इस प्रकार से यह हमारा नया आर्मोलया पर रेडी हो गया ठीक है अब चलिए इसको हम यहाँ पर कट कर लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स यहाँ पर जो शोल्डर डाउन करते हैं उसको मैंने अभी डाउन नह करना है तो यहाँ पर देखे मैंने फ्रेंट पार्ट और दोनों पार्ट में से मैंने शोल्डर को अभी कट किया नहीं है डाउन करते हुए उसको मैं बाद में कट कर लूँगी स्टिच करते वक्त अगर आप स्टिचिंग का वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज इसको अब चम श्टिच लगाएंगे तो यहाँ पर जो एक्ष्ट्रा फैब्रिक आपको दीकरा है उसको हम बाद में कट कर लेंगे अब देखे यह जो मैंने कटिंग कर ली है और देखे इस तरफ चितना आ रहा है उतना ही हमारा यह दूसरे तरफ आना चाहिए तो हम यहा सकेल से सीधी लाइन कीश देंगे और एक्ष्टर फैब्रिक को कट कर लेंगे तो दीकिए बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पर हमें कट करना पड़ा तो दीकिए सामने की पल्ले के हमारे कटिंग यहाँ पर हो गई है और यहाँ पर जो गला बना हुआ है उसको अभी हम कट न कीशते हैं और उस लाइन के ऊपर की तरफ हमें कपड़ी को फोल्ड करने के लिए एक इंच ले लेना है इस्ट्रा देखिए आपके पास अगर परियाप्त कपड़ा है तो आप सवा इंच तक ले सकते मेरे पास यहाँ पर कपड़ा कमें तो मैंने सिफ एक इंच ही लिया है अब इसके बाद देखें अस्तिन की जितनी लंबाई है उसमें हमें आदा इंच प्लस करके यह पर लेना है तो दस इंच हमें अस्तिन की लंबाई रखनी है उसमें मैंने आदा इंच इश्टा रखा है सिलाए मार्जिंग का तो इस प्रकार से साड़े दस इंच पर मैंने म किस देंगे अब इतना हो जाने के बाद क्या करना है मोरी का मार्किंग करना है तो मोरी है पाउने चेंज तो पाउने चेंज पर एक निशान लगाएंगे और देड़ इंच एश्ट्रा लेंगे मार्जिंग के लिए और देखे इस तरह से इसको तीर्चा कर देंगे और इसका आपको हाफ कर लेना है यहां पर और उपर की तरफ आदा इंच लेना है आदा इंच पर एक निशान लगाएंगे और इस निशान को मिलाते हुए हम अस्तिन के गोलाई देंगे तो इसको हम देखे आर्मोल से ठीक नीचे की तरफ दो पॉइंट उतारेंगे इस प्रकार लेते हैं तो देखे अस्तिन को मैंने इस प्रकार से यह पर कट कर लिया और सेंटर पे कट लगाएंगे आर्मोल पर एक कट लगाएंगे और इस प्रकार से फ्रेंट अर्मोल का शेप देंगे तो फ्रेंट अर्मोल को अभी हम कट नहीं करेंगे आपको पता होगा मैं हमेश सीधी लाइन खिस देंगे अब सबसे पहले क्या करेंगे देखिए हुकाई पट्टी के लिए आदा इंच का मार्जिंग ले ले लेना है इस प्रकार से अब देखे हमें यहाँ पे बेल्ट अब इसके बाद दीखे हमें यहाँ पर अपने कमर का फोर्ट लेना है त। यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे ऊपर की तरब एकष ले लेडिए यहां पर इस तरह से शेप देंगे तो देखे, इस तरह से हमने यह हम पे शेप दे दिया, अब इसके बाद हम कमर का फोर्ट पर्ट लेंगे, तो कमरे 34 इन 34 का में पे फोर्ट पर्ट लेंगे साड़े 8 इंच और इस तरह से । अश्ट्र तो इस प्रकार से हमारा जो हाल्टर निक ब्लॉज का ही कटिंग पूरा हो गया है यहां पर जो भी आप बाकी की जो चेंजेस करने हैं वह हम स्टीचिंग करते वक्त करेंगे तो टीचिंग का वीडियो में शेयर करूंगी तो प्लीज आप चैनल को भी तक सबस्राइब नहीं अगली वीडियो में थैंक यू